गाड़ी स्टार्ट एक प्रॉब्लम देखना सबसे पहले कितना अजीब प्रॉब्लम है पहला गेर लगाया उठाने गड़ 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 कर रही है अब सही है दूसरा गड़ बिल्कुर मैं उठाने में है यह प्रॉब्लम सारी गलती से जाम में फस गहना तो बहुत बुरा हाल है रुलादे की गाड़ी खड़ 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 करी जारी है जैसे क्या हो गया यह गाड़ी है होंडा अमेज नया मोडल वाला है गाड़ी है ठीक है और इस गाड़ी का हम यह प्रॉब्लम सोट आउट करेंगे मात्र अभी 42,000 किलोमेटर चली हुई गाड़ी है और यह प्रफिलाली किसी ने किये भी हुए एक डेड़ मेना पहले की बात है नया सेट भी डाले है पर देखते हैं कि यह सा क्यों हो रहा है एक गीर की कंडिशन देख रहा है लीकेज वीकेश यह दखो लीकेज तो इसका रिजल्ट है यह जो ड्रेन नट यह पूरा टाइट नट है यह दो टाइट नहीं है यह से लूजी था हलका हलका सील करें जो किसी ने किया है ना उनसे मिश्टेक रहा गई हो जाता है यार मिस्तरी आदमी यह क्या कह सकते हैं देदो इधर देदो लाइविल का दिखाव ज़रा फ्लाइविल को बाहर निकालो ज़रा इसलिए क्योंक से जरकिंग आ रही है तो क्लेच प्लेट तो मुझे नया डालना पड़ेगा क्योंकि किसी ने नियूव डाले भी है देख रहा है न नहीं जब और दो महींन पहले की बात है यह फ्लाइविल को कराना पड़ेगा मुझे जरा साहलका जा टन कराना पड़ेगा तब कहानी तो मैं इसको अंदर से भी बड़ी चका चक करने वाला हूं और बाहर से बाद से मतलब नहीं है अंदर गंदगी नहीं होनी चीहां कि यह बात है कि चलो जी फिल्टर तो खैर नॉर्मली गंदा होई जाते हैं है कि नहीं है तो यह नॉर्मली हो जाते कोई दिक्कत वाली बात नहीं यह होजिंग को भी साफ करेंगे यह यह फिल्टर एक कुलेंट भी देख रहे ना जान नहीं रहा कुलेंट के अंदर तो भाईया यह थ्रोटल बोडी हमने बाहर निकाल दिये हैं यह देख रहा नहीं यहां पर यह कचले का जो मोटा लेयर है यह देखो बहुत मोटा लेयर है यह क्या होगा स्मूथ हो जाएगा जो कहता है आइडलिंग स्मूथ हो जाएगी बहुत मज़ा आ जाएगा गाड़ी के अंदर ठीक है अब इसको अच्छे से क्लीन करते है थ्रोटल बोडी को अभी हमने पूरा यह देख सकते हैं कितना बढ़िया क्ल चलें के लिनिंग करा दी बढ़िया और इधर भी सारे क्लीन करा दिया बढ़िया से ताकि ठोला साभी कोई लिकेज वीकेज का भी चांस रहेगा न तो वह भी मेरेको मज़ा आ जाएगा अभी फ्लाइविल को हमने ले लेथ वर कराया निकित फोला सा पॉलिस कराया पास मे लेकिया हो देख सकते आप फ्लीसिंग दे दी है अब मैं ओरीजनल होंडा का कलर सेट यह देखिए होंडा का देख रहा है ना होंडा का कलर सेट ओरीजनल मैं यूज कर रहा हूं अब ओरीजनल ही चलेंगे यह देखो अब जो है कलच किया है है जो पकड़ोगे ओरीजनल हम मै यूज कर रहा हूं मैं प्रेशर प्लेट यह इच और यूजण यूज नदर लग गया तो फिर जो कर दने स्मूथने स्मूथने साइगी गाड़ी के अंतर फेस करा दिया बहुत बढ़िया हो गया जो बैरिंग है ना वही लगाएंगे पुराना वाला ही बैरिंग था क्योंकि नया बैरिंग ठीक था एक पास में आओ जरा यह देखो कितना ज्यादा भेंकर लेवल का एक निसान है इ हुआ सकता का तौन कfort कांशचा भी सारट सेस्केंशनो के है व्रेक को शाप कर लेंगे पैड़ बहुत ज्यादा है तो तो बैतर हो जाएगा ब्रेकर फाइनल करके पीछे कषे का ब्रेक करेंगा चला दिये को सारा फीटिंग तोर इक करेंगे अच्छे से क्लीनिंग कर लिए देखरें ना अच्छा रिस्पोंस करेगा जो कहते हैं अब इसको हम फीट कर देते हैं यह ओल फिल्टर को अब लगा देते हैं थोड़ा सा ओल लगा के तो भीया यह है कुलेंट बोतल ऐसे करने पड़ेंगा अच्छे से क्लीन क्योंको पता नहीं पट रही कुलेंट है कि नहीं है नोर्मल सरफ के कपड़े से वरियाए साफ हो जाए गया मजा आ गया बाह बता रहे थे कि आज तक किसी ने स्पार्क प्लक का नामी ने लिया यारे कराब होगा तो बदलूंगा मैं सर्विसिंग में देखो सब चीज होने चीज़िए है कि नहीं मजा तो तब ही है जी यह वाल है माई की सू की वज़े से आवाज नहीं रिकोड़ पाया यह पॉइंट इसका गल गया है देख सकते कितना पतला हो गया है न्यू एंजी के का कई डाल रहा हूं जो की पुराना भी का ही निकला है इसलिए डाल रहाए अब एक एक पॉइंट को कर लीजिए एके करके डाल देता हूं नहीं पूरा साफ करेंगे सब भाईयां से ठीक है यह तो ठीक है लेकिन देख रहे ना आज तक कोई सफाई सुभाई का तो कोई माई बापी नहीं है कि इसका कभी सफाई करें यह दखो कि इसको भी अच्छे से मुझे क्लीन करना पड़ेगा लेदर सही है बढ़िया है खाली क्लीनिंग की बात है आज तक किसी ने इसको साफी नहीं किया कहां से होगा यार सर्वीसिंग में मजात हो जाता है यह क्लीनिंग बहु जरूरी है क्लीनिंग करेंगे तब ब्रेकों के पकड़ अच्छी होगी ब्रेकों पकड़ तो ठीक है लिकिन मज़दारी नहीं है जो स्मूथनेस होनी चीए कोई भी चीज खराब नहीं है खाली क्लीनिंग की बात है डर्ष्ट की बात है बस तो हम इसमें ब्लू कलर का पुलेंट यूज कर रहे है सनी स्टार का ब्लू लिखा हुए न अब इसको मैं लगा देता हूँ बचा हुआ कुलेंट इसमें डाल देते हैं बहुत अच्छा कुलेंट है या जितना आएगा पुरा कुलेंट ही डाल देंगे प्योर अच्छा को अच्छा को अच्छा को इस पुराना था नया मोडल आ गया ना दो पुराना दो ना मतलब यह पैकिंग दूसरी हो गई निकी चेंज हो गई प्योर कुलेंटी डाल देंगे जितना आएगा ठीक है मोबिल का गेरोल डाल रहा हूं में ठीक है और गेरोल डालना इसलिए जरूरी है कि पहले भी पता नहीं किसने डाले नहीं थे अब जब भी कलच करते हैं तो गेरोल डाल देना चाहिए सबसे बड़ी चीज है पर वह पूरा नहीं डाल दिया हो तसलिए में निकालना पड़ता है निकालना तो और डेंजर होता है निकालेंगे उसमें डश्ट रहता बहुत सारा बहुत सैप गेम खेलना होता है देखो अब यह क्या है हमने पाइप डाइरेक्ट उसके अंदर लगा ली है अब यहां से डालते रहेंगे यह हमने गेर में पकड़ रखा है वहां से और यह पाइप आके यहां गेरोल डाल रहा है कि बिल्गुल मजा आजाना चाहिए गेर में काम ऐसे नहीं होता है गाड़ी ओरीजिनल माल मांगती है और थूकलासा रिपेरिंग भी बहुत ज्यादा नहीं मांगती है गाड़ी रिपेरिंग कब करना होता है जब आपके पास option नहीं है कोई भी कोई चीज टूट गई उस पर्टी रहेगी वेल की ना उतना स्मूथ होगा इंजन और गेर यह केस्ट्रोल मेगनेटिक में यूज कर रहा हूं 5w30 फुल सिंथेटिक सिंथेटिक ओल के लिए यह सिंथेटिक इंजन ही सिंथेटिक वाला है ठीक है अपना ब्रेंडिंग चेक कर लेंगे केस्ट्रोल का जिस भी कंपनी का उसका ब्रेंडिंग चेक कर लेना होता है और कोई बात नहीं है थोड़ा चेक कर लेंगे तो इससे क्या होगा लोकल ओरिजनल का फरक पता पड़ेगा और वो मिस्तिरी क्या जिसे ओरिजनल और लोकल की पहचानना हो बड़ी असानी से कह देते हैं बड़ पीलर के स्टोल तीनों इतने अच्छे होते हैं इनके मार्जिंग नहीं होती है इनके तेलों पर पर तेल इतना जबर्जस्त होता है यह का दोजर फालतू भी चल जाना तो कुछ दिक्कत नहीं होती है कि अरे चंबर टाइट है भातों में पूछा नहीं यह देगर सीसे की तरह तेल यह इंजन में जाकर जब रिस्पोंस करता है न तब कस्टमर करता है भाई मेरे क्या डाले हो यार इंजन में इतना मज़ा सा आ गया को तेरी तो फानी से जब धौते है न तो कब तक ये davon को नहीं लगाना होता है जब तक कि ये पूरा पानी सूक न जाए अब दिखिए जैसे पूरा सूक गया थोड़ा सा और वेट करेंगे हम और पानी सूप जाएगा तभी हम ड्रम को यूज करेंगे मतलब ड्रम इसमें लगाएंगे अने था गीले पे नहीं लगाना है यह फील्टर एसेम्बली मज़ा आजाना चाहिए बिल्कुल यह फिल्टर निव लगा देते हैं ठीक है उनो मिन्डा भासार मज़ा आ जाना चाहिए इंजन के अंदर जब गाड़ी चले कस्टमर काया क्या बात है यह यह बात है लो फीट करो इसे जरा यह बात है अब एक गंदगी देख रहे हो इंजन कितना गंदा है हमने चुकी कलज़ प्लेट खोला था इसलिए इसकी सफाई नहीं करी थी हमने ऐसे कलज़ प्लेट खोल दिया था फड़ावट अब इसकी पहले क्या करते हैं इंजन की मजाई कर ले त बहुत गंदा है यार अभी हमने पूरा लिक्वीट से बढ़िया से माज दिया इसे जितना हो सगया ब्रूसिंग कर दी बढ़िया करके इंजन फाइनल क्लीनिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया ठीक है जी तो यहां से इंजन भाई नया सा हो गया बिलकुल मजा सा आ गया इं जो सही है वह सही है क्या करते हूँ है क्लेक्ट आंइश्टेश मुझे लग रही मैं पहली भारी खौल रहा हूं इसने यह बात है भाई ैसमें भी पानी कम आया निकि यह सब में पानी कम है अ यह सब कर दिशिक प्राष्च कर device देते हैं इसको डशकना को ऐसको देंजर वह यह लगा लो वाइपर में क्रिस्टल किलियर पानी लिया हो तो भाई सारा काम फाइनल हो गया अब बैटरी का टर्मिनल यह लगाएंगे क्या समझे क्या समझे करना है क्या समझें पेच पकड़ो अभी इंजन को स्टार्ट किया बहुती सांदर साउंड हो गया अब इसको रमा करते हैं तो इसको गरम करते हैं फैन को हमने इसको जब भी स्टाट करते हैं तो कुलेंट आटोमेटिकली कम हो जाता है नीचे चला जाता है इसके लिए हमें बाद में भरके पुरा ओबर ना पड़ेगा है दीरे तभी तो दीखेगा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया और बजाओ बाद दो बार कोई चेक करें तो सिर्फ दो बार टक टक बजाओ एक बार टक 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 यह चेकिंग कर तरीका है खाली पार्किंग जलाओ हेडलाइट कि दीपार अब बहुत बनिया इधर का हो गया इधर का हो गया खोलो अरे वा भाई वा चलो खोलो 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 बस इसको अच्छे सा क्लीनिंग करो बढ़िया करके हाँ डीजल मारो डिक की खोलो हो बहुत बड़िया चलो बरे ब्रेक दवाओ थोड़ो इसाद फोल शुल जलर में जल रहे हैं यह वाना जला ब्रेक दवाओ फ्रको भेरे चोड़ा हेडलाइट जला रही ए जल रही एधर का नहीं जल रही है यानिकी ए नहीं जलर रहे अब एक छोड़ो अच्छा हेड लाइट जला है हो ऐसे ठोका तब जल गया दूत तोरी की जा रहा हूं यह दो अब रेक दबाओ एक बाढ़ा चलाओ एक बाढ़ काम कर रहा है बंद कर बास इस्टार रहे तो नोर्माल अभी फैन चेक करेंगे बाद में धुलाई का प्रोसीजर है अभी इसको ही फाइनल करेंगे भाई एक चीज नोटिस करना भाई कितनी स्मूथ हो गई यार ओए होई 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 भाई साथ देख रहा है कितनी ज्यादा स्मूथ हो गया इंजन है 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 भाई सर्विसींग के बाद जो डाली है ना वहले मजा गार दिया आवाज देख लो चलो यह चल रहा है एक नंबर वे बहुत फ्लो है दो तीन चार बाई सब चार नंबर वे तो हालत खराब कर दे रहा है पैरों में यह आ गया सारे गेर आई है बिल्कुल मक्खन की तरह है गेर और चेंज कर दिया ना अकल चेंज कर दिया है मलाई पहला दूसरा तीसरा चोटा पांचवा बैक कि ठीक है जी यह हो गया जी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस पर हो रहा है इसको तीन पर करना है तीन पर करो और जेस्ट करो कि सारे विंडों में चेक कर लेता हूं सारे दर्वाजे का डूर हैंडल चेक करो हां सारे डूर हैंडल चेक करो ठीक है यह जब रूप्लम की लाइट जल गया बूजी गया फाइद धूंगा उट गया यह बात है ठीकना ऐसे फैंच चला चला कि हम टेस्ट कर रहे हैं इसको ठीक है चल रहा है और इंजन में जितना मॉबद गया नहीं इस इंजन के जाद में आज लेकर ना चमकाने बहुत टाइम लगा तो चमकता है लगता है यार क्काम हुआ है माल भी डलता है ऐसाने चमकाने नहीं आप बी आप यहा है बस जाव है इत्वर दिक़ा हो मतल 나올 üç पर पर फेक्त है भाइसां अब देको फिरी हुआ पयादे हुआ है यह बात है यह बात है तीसरी पार चल गया भाई साब के बात है गाड़ी बंद कर दी इंजनल का लेवल अकूलेंट का लेवल दोनों टेस्ट करेंगे असली तभी उसको शर्विसिंग बोलते हैं अब फ्रोटल बोडी है मजा आगया ना टक टक कर रहा है तो बड़ी से बाहर से बिल्कुल चका चक करवा दी ठीक है ट्राइल तो मैसी बस आजो जी बैठो जी क्विक इस्टार्ट है पहला गेर क्या बात है बिल्कुल स्मूथ उठ रही है पहला गेर अब नहीं है पहले तो खच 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 बहुत बुरा करती थी इतना बुरा लगता था अब ठीक है बिल्कुल गवाजी वाज क्या बात है यार काड़ियां बहुत ही मज़ा गाड़ रही है तेरी पीकप रही है बाई सब्सपार्क प्लग डाल दिया ना पीकप में बहुत ही मज़ा आ गया अब ब्रेकिंग भी ठीक हो गई साप सूप कर दिये क्या बात है बहुत बढ़ियां अब ब्रेकिंग पर उतारे हैं कोई ऐसे नहीं कर जर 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 आई है तो बहुत बुरा हाल था कोई भी माल फंक्शन की लाइट नहीं आ रही है बार बार इको ही चल रहा है इतर दिखाओ मिटर में इको चल रहा है देख रहा है अब समझिए कितना टाइम से इको पर ही चल रही है आई है यह है माइलेज भी बहुत टॉप हो जाएगा इसका क्योंकि वो इल भी एक नम्मर का डाला हो इस पार्क प्लक भी डाल दिया गाड़ी में मजा ही आगया बिलकुल सांदार क्या वाद है जब कम स्पीड में जब कम एक्सिलेटर में गाड़ी में मजा आ जाए तो समझ जाना एक भाई गाड़ी अब कर रही है तकड़ा करके रिस्पोन्स गाड़ी का पहला गेर लगाया यह गाड़ी उठाई बिलकुल समूथ हूट रही है पहला गेर लगाया यह देखो अब वो जग जगाने का सिस्टम जो है पहले जो था अब नहीं था बहुत ही खुब सूरत यार मजा आ गया अभी चड़ाई है यह देखो चड़ाई में भी बिलकुल पता ही नहीं पड़ रही है बहुत ही सांदार या बैठो आजाओ तो गारी काफी स्मूथ हो गई काफी अच्छी हो गई ठीक है जे काफी बहतरीन पीक अप हो गया गारी का कोई आज पहले भी नहीं यह ब्रेकिंग कितनी टन अटन हो गए मैंने ब्रेक खाली क्लीन किये हैं अब ब्रेकिंग अपने आप अच्छी हो गई बहुत सैट हो गई तो ठीक है आपने इतनी मुप यह देखो कितना जाम को मैं बहुत ही सांदार यह दूसरे गेर में उठा रहा थोड़ा सा भी वह नहीं है वाइब्रेशन नहीं है नहीं बहुत ज्यादा वाइब्रेशन करती ती तो ठीक है यार आपने इतनी मुहब्बत दी दिल से आप सभी भाई लोगों को दुबारा से और दिल से हर बार की आपकी अपनी अपना चैनल है बागे गारी तो हो गए टन एक नमबर का सर्विस भी बहुत ही वो तरीके से किया मैंने